Hello and welcome back to my channel that is UPSC Affairs with M_Rabha. अभी का जो टॉपिक है मैं लेकर आया हूँ मिंट से। यहाँ पे बोला है क्या पाकिस्तान बन रहा है श्रीलंका? स्थानीय लोगों को खाद्य संकट का सामना करना पड़ता है, LPG GAS CYLINDERS की जमाखोरी होती है। कुछ इलाकों में रसोई गैस सिलेंडर की कीमत बढ़कर दस हज़ार पाकिस्तानी रुपए हो गई है। समरी में बोलूँ तो पाकिस्तान की सरकार ने अपनी नई एनर्जी कंजर्वेशन योजनाओं के तहत सभी मॉल और बाजारों को रात के साढ़े आठ बजे तक बंद करने का उपदेश दिया है। फूड इन्फ्लेशन बहुत जल्द साल दर साल 35.5% बढ़ी है, जबकि पाकिस्तान में दिसंबर में ट्रांसपोर्ट प्राइसेस 41.2% बढ़ी है। पाकिस्तान सबसे खराब आर्थिक संकट से जूझ रहा है क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की भारी कमी का सामना कर रहा है। पाकिस्तान के एक्सचेंज रिजर्व में 6.7 बिलियन यूएस डॉलर की गिरावट आई है। इस बीच चाइना ने भी देश में अपना इन्वेस्टमेंट कम कर दिया है। देश की राजनीति भी लड़खड़ा रही है, जिसका इकोनॉमी यानी कि अर्थव्यवस्था पर असर हो रहा है। हाल ही में पाकिस्तान की सरकार ने अपने नई एनर्जी कंजर्वेशन प्लान्स के तहत सभी मॉल और बाजारों को रात साढ़े आठ बजे तक बंद करने का आदेश दिया है। इसके अलावा उन्होंने लगभग 62 बिलियन पाकिस्तानी रुपए यानी कि 273 मिलियन डॉलर की कैश ट्रैप कंट्री को बचाने के लिए रेस्टोरेंट को जल्दी बंद करने के लिए भी कहा है। ये कदम ऐसे समय में आया है जब पाकिस्तान घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में डिफॉल्ट भय को कम करने के लिए संघर्ष कर रहा है। नाइन प्रोग्राम रिव्यू पर डिफरेंसेस के कारण 1.1 billion US dollar IMF bail out package अटक गई है, जिसे नवंबर में पूरा किया जाना चाहिए था। पाकिस्तान की एनर्जी कंजर्वेशन प्लान्स के तहत फरवरी और जुलाई से एनर्जी इनएफिशिएंट बल्ब्स और फैंस के उत्पादन पर बैन लगाना भी शामिल था। देश में डिफेंस मिनिस्टर के अनुसार सर्दियों में 12,000 मेगावाट की तुलना में पाकिस्तान की पीक गर्मी बिजली की खपत 29,000 मेगावाट थी। मुख्य रूप से गर्मी महीनों में फैंस के इस्तेमाल के कारण देश भर में आधी स्ट्रीट लाइट इशारे के रूप में बंद रहेगी। अल अरेबिया पोस्ट ने बताया कि एनर्जी क्राइसिस के बीच देश के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में यानी कि खैबर पख्तूनख्वा रीजन में लोग गैस सिलेंडरों की जमाखोरी कर रहे हैं। देश में खाद्य संकट भी गहरा गया है। साथ ही वीडियो में लोग अपने LPG CYLINDERS भरने के लिए प्लास्टिक के गुब्बारों का इस्तेमाल करते दिखे गए। फूड इन्फ्लेशन साल दर साल 35.5% बढ़ी है, जबकि पाकिस्तान में ट्रांसपोर्ट प्राइसेस 41.2% बढ़ी है। इस बीच श्रीलंका एक साल से अधिक समय से बढ़ती कीमतों से जुड़ा रहा है, जो मुख्य रूप से सात दशकों में सबसे खराब फाइनेंशियल क्राइसिस के कारण हुआ है। मेनली देखा गया है कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद टूरिज्म और विदेशों में काम करने वाले नागरिकों के रेमिटेंसेस में गिरावट के बाद आइलैंड कंट्रीज फाइनेंशियल क्राइसिस में डूब गया है। यूक्रेन में युद्ध ने इंपोर्ट्स, विशेष रूप से फ्यूल प्राइसेस को तेजी से बढ़ा दिया है। जुलाई में राष्ट्रपति देश छोड़कर भाग गए और इस्तीफा दे दिया। तब तक श्रीलंका फाइनली आईएमएफ के साथ जुड़ गया और दोनों साइड ने तब से प्रारंभिक 2.9 बिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया। लेकिन ये भारतीय सहायता थी जिसने श्रीलंका को समय खरीदने में मदद किया। भारत ने जनवरी और जुलाई के बीच लगभग 4 बिलियन डॉलर की तुरंत सहायता प्रदान की, जिसमें क्रेडिट लाइन, एक करेंसी स्वैप अरेंजमेंट और डेफर्ड इंपोर्ट पेमेंट्स शामिल थे और आइलैंड के 22 मिलियन लोगों को आवश्यक दवाइयों को ले जाने वाला एक वॉरशिप भेजा। नवंबर 2022 में श्रीलंका के प्रमुख इन्फ्लेशन रेट 61 परसेंट से घटकर दिसंबर में 57.2 परसेंट हो गई। तो ये थे एक्सप्लेनेशन, अभी तक के लिए इतना ही। अगर मेरा कंटेंट आपको अच्छा लगता है तो मुझे एनकरेज करने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें। लास्ट में यही कहूँगा, thank you so much for watching my videos. जय हिंद, जय भारत।